तो हेलो बच्चों, कैसे हैं आप लोग? I hope आप सब लोग बहुत बढ़िया होंगे। तो आज हम कक्षा छः सुगम भारती का चैप्टर नंबर चार, चैप्टर का नाम है abhinandniya bharat, इस लेसन के क्वेश्चन आंसर सॉल्व करेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। तो पहला प्रश्न है, जैसे हमारा यहाँ पर लिखा है, सही जोड़ी बनाएँ। जैसे पहला है कर्मभूमि, तो इसका होगा भारत। मुकुट तो हिमालय, संस्कृति का सुरभि और ज्योति का शिखा। और अगला प्रश्न है हमारा, दिए गए शब्दों में से उपयुक्त शब्द चुनकर रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। जैसे पहला है जीवन खाली स्थान चढ़ाकर आराधना करेंगे, तो दो ऑप्शन दिए हैं सुमन और सुगंध, तो इसमें सही है सुमन। अगला है तू प्राण है हमारी खालिस्तान समान तू है, तो इसका होगा जननी। अगला तीसरा हुआ है देश है हमारा खालिस्तान कर कहेंगे, तो ललकार कर। और चौथा है अशोक का पथिक जो खालिस्तान चल रहा है, अभिराम और अभिराम, तो इसका सही उत्तर है अभिराम। और अगला प्रश्न है हमारा, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर एक एक वाक्य में दीजिए। जैसे पहला है का कर्म भूमि का अर्थ क्या है? तो कर्म भूमि का अर्थ है वह स्थान जहाँ हम काम करते हुए जीते हैं, जैसे युद्ध का मैदान, जैसे भारत माता हमारी कर्म भूमि है, ऐसे ही। अगला है कवि जन्म जन्म भर किसकी वंदना करने की बात करता है? तो कवि जन्म जन्म भर भारत की वंदना करने की बात करता है, यानी भारत माता की वंदना। और अगला है भारत का मुकुट किसे कहते हैं? तो हिमालय को भारत का मुकुट कहते हैं, मुकुट या ताज या गौरव। और अगला है सागर की अंजलि में क्या है? तो सागर की अंजलि में रत्न है। और अगला है स्वतंत्रता का दीपक किस तरह जल रहा है? तो स्वतंत्रता का दीपक अविराम जल रहा है। और अगला है प्रश्न नंबर तीन, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर तीन से पांच वाक्यों में दीजिए। जैसे पहला है जन्मभूमि और कर्मभूमि में कवि का क्या आशय है?
तो इसका उत्तर है, कवि के कहने का तात्पर्य है कि वह भारत जैसे महान देश में जन्म लेने का गौरव प्राप्त किया है, इसलिए इसी देश को उसने अपना कर्मभूमि बनाया है, अर्थात देश के लिए काम करते हुए जिएगा और उसी के लिए अपना प्राण न्यौछावर भी करेगा। और अगला प्रश्न है खा, कवि जन्मभूमि के लिए जीने मरने की बात क्यों करता है? तो इसका उत्तर होगा, कवि कहता है कि भारत उसकी जन्मभूमि है, उसकी यह जन्मभूमि माता के लिए दृश्य है, वह माता के लिए जीना चाहता है और है और उसकी रक्षा में अगर उसे प्राण भी देने पड़े तो वह पीछे नहीं हटेगा। और अगला है प्रश्न हमारा गा, देश की सीमाओं के संदर्भ में कवि ललकार कर क्या कहना चाहता है? तो इसका उत्तर है, कवि कहता है कि भारत का मुकुट हिमालय है, जिसके पैरों को पखारने वाले सागर में असीम रत्न भरे पड़े हैं। इस इस गौरवशाली देश को बिना उसका कोई अस्तित्व नहीं है। वह इस देश के बिना किसी बिना जी नहीं सकता। तो कवि कहता है कि भारत का मुकुट हिमालय है और हिमालय को पखारने वाले सागर में कई रत्न हैं अनमोल, और गौरवशाली देश के बिना कवि का कोई अस्तित्व नहीं है, यानी उसकी कोई पहचान नहीं है। और अगला प्रश्न है हमारा का, संस्कृति को दुर्जेय सी क्यों कहा गया है? तो भारत की संस्कृति पूरी दुनिया में प्रसिद्ध है, कोई भी देश इस, इस उसका मुकाबला नहीं कर पाया है ना, इस नाते वह दुर्जेय है। और अगला है, कविता का केंद्रीय भाव तीन से पांच वाक्यों में लिखिए। तो कवि भारत देश में जन्म लेने के कारण गौरवान्वित महसूस करता है। वह जन्म वह जन्म जन्म तक उसकी पूजा अर्चना करना चाहता है। भारत की सभ्यता और संस्कृति अनमोल है। इसके उत्तर में स्थित हिमालय इसको और अधिक गौरवशाली बना देता है। दक्षिण में स्थित सागर रत्नों से भरा भारत स्वतंत्र का दीप अविराम जल रहा है। और अगला है, निम्नलिखित शब्दों के शुद्ध उच्चारण कीजिए, जैसे संस्कृति, कुंज, शाश्वत, वंदनीय, अर्चना। और अगला निम्नलिखित शब्दों की वर्तनी शुद्ध कीजिए, जैसे ये गलत लिखा है विशाल, तो सही विशाल ऐसा लगाना पड़ता। अगला है हिमालय, तो हिमालय। सशक्त यानी शाश्वत। अगला है अविराम तो विराम, और अंजलि तो अंजलि। और अगला है निम्नलिखित शब्दों को वाक्य प्रयोग में कीजिए, जैसे जन्मभूमि, <clears throat> स्वतंत्रता, साधना, दीप, आलोक। तो जन्मभूमि है, हमें अपनी जन्मभूमि के प्रति कर्तव्यों को नहीं भूलना चाहिए। अगला स्वतंत्रता, स्वतंत्रता सभी चाहते हैं, साधना कोई भी काम बिना साधना के नहीं होता। और अगला है दीप, मंदिर में दीप जलाया गया। और आलोक, इस कविता के आलोक में सब तत्व फीके हैं। अगला निम्नलिखित शब्दों के उप उपसर्ग और मूल शब्द अलग अलग कीजिए। तो उपसर्ग यानी शब्द के आगे वाला होता है, मूल शब्द पीछे वाला। जैसे अनुकूल, इसका उपसर्ग होगा अनु और मूल शब्द होगा कूल। अगला है पराजय, तो इसका परा उपसर्ग और जय मूल शब्द। विक्रम में वी और क्रम में मूल शब्द। उपयोग में उप उपसर्ग और योग मूल शब्द। अगला उपकार में उप उपसर्ग और कार मूल शब्द, और अनुसार में अनु उपसर्ग और सार मूल शब्द। अगला निम्नलिखित शब्दों में हिंदी मानक रूप लिखिए, जैसे जन्म तो जन्म, रतन रल, करम तो कर्म, धर्म <clears throat> धर्म, प्राण प्राण, चरण चरण, प्रवीण प्रवीण। अगला है निम्नलिखित शब्दों में से संज्ञा शब्द छांट कर लिखिए, जैसे विशाल, मंदिर, मुकुट, ध्वज, वंदनीय, भारत, हिमालय, स्वतंत्रता, सागर, अंजलि। तो इसमें संज्ञा है मंदिर, मुकुट, ध्वज, भारत, हिमालय, सागर। और अगला है निम्नलिखित शब्दों के दो दो पर्यायवाची लिखिए, जैसे सागर, तो सागर का पर्यायवाची होगा समुद्र और सलिल, पवन का वायु समीर, और जग का संसार दुनिया, जननी का माता माँ, और सुमन का फल फूल और पुष्प। तो I hope आप लोगों को वीडियो पसंद आई हो। अगर आप लोग नए हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।